हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं आप लोगों को मिला कुछ सुबे से लगे हुए है हाँ और इसको गहरा करना है मिश्रा जी आप ही और करो और आप लोगों प्लीज इसको और अच्छे से देखो बाद देखता हूं और देखता हूं सर पिछले हफ्ते से यह मजदूर इस जगही खुदाई कर रहे हैं लेकिन अभी तक कुछ हासिल नहीं हुआ है तो सर मेरी राय में हमें किसी दूसरी जगह पर खुदाई करनी चाहिए और मेरी राय में तुम्हें कहीं और नौकरी करनी चाहिए क्योंकि अब तुम्हें मेरे विश्वास पर यकीन नहीं है नहीं सर ऐसी बात नहीं है बात दरसल कुछ और है सिधे सिधे कहो क्या बात है सर वो दो-तिन दिन से कुछ मजदूर अजीब सा बरताओ कर रहे है कैसा बरताओ सर वो लोग बिमार होने लगे हैं और उनकी आखों में एक बयानक सा रूप रहे है और सब के हालत कुछ अजीब सी हो गई है और सर सुनने में तो आया है कि एक मजदूर ने दो-दो लोग उपर जानले और हमला कर दिया है इसलिए वो डर गए हैं और वापस जाना चाहते है लेकिन तुम्हें डरने की कोई जरुवत नहीं है सब कुछ प्लैन के मतापिक ही हो रहा है मतापिक है सर ये क्या हो रहा है मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है तुम नहीं समझोगे जाओ मजदूरों से कह दो कि उनका काम हो गया है अब उजा सकते हैं लेकिन जाहेंगे कहां वैसे भी अब उन्हें कोई नहीं बचा सकता ये कौन सा रूट ले लिया तुमने राहूल एतना सुनसान है जंगल है दोनों तरफ मुझे डर लग Grand तुम्हें तो हर बात में डर लगने लगा है कितनी बार कहा है तुम्हें की होरर फिल्में मत देखा करो मजाप मत करो राहुल सच मैं मुझे घब रहत हो रही है अरे कुछ नहीं होगा ये शॉट कट है ओके इतनी रात को शॉट कट लेने के क्या जरूरत थी में रोड से ही जाना चाहिए था ना में रोड पे हमेशा ट्राफिक होता है और इस रास्ते से जाकर हम लोग दो गुंते में पहुँच जाएंगे और वैसे भी मुझे घर जाकर सोना है वरना कर मैं आफिस में सो जाओंगा, ओके? क्यो? उफ! यहां तो रेडियो का नेटवर्क भी गायब है तुम आराम से सोजाओ निहा घर आने से पहले मैं तुम्हें जगा दूँगा, ओके? राहूल! मैं देखता हूँ हमें उसकी मदद करनी चाहिए तुम यहीं रुको और सौन नमबर डायल करके मदद लो समझें? हाँ, हाँ, ठीक है ओ नो, यहाँ पर तो नेटवर्क ही नहीं है राहूल, राहूल कहाँ चला गया? राहूल! राहूल, राहूल, देखो, मजाक मत करो राहूल राहूल, प्लीज, मुझे बहुत धर लग रहा राहूल नहीं! सर्य देख़े, जुगनु का रेकॉड तीन साल पहले इसे पुलिस ने लूट के मामले में पकड़ लिया था और कोट ले जाते वक्त ये पुलिस को चक्मा देकर भाग गया बस सरभ, उसके बाद से इसका कोई पता नहीं यह तो कहता हूँ, इसे पाताल से भी डूड़ा है ACP साफ, ACP साफ अगर यह ए, ACP साफ तो यहाँ पे नहीं है, हम क्या मदद कर सकते हैं आपकी हमारा बेटा शाम गाइब है, हमने उसे सब जग्र उड़ा, लेकिन कहीं ही नहीं मिला वो आप ही हमारी मदद कर सकते हैं उसे ढूट कर आप ही ला सकते हैं हमारी मदद कीजिए प्रेटी अब बताए कि क्या हुआ था हम दोनों बाहर गए हुए थे दस दिन बाद जब लोटे तो देखा शाम का कोई पता नहीं सर आपने पडोसियों से या फिर हम लोग शेहर से दूर फार्म हाउस में रहते हैं जब हम लोग वहां से लोटे तो हमने देखा कि आसपास कोई भी नहीं है ऐसे कैसे हो सकता है एक साथ सब के सब कैसे गाप हो सकती सर सर में मेरा बेटा राहूल और उसकी पतनी आपने आखरी बार कब बात की थी उन दोनों से आखरी बार जब मैंने उन से बात करी तो राहूल देखा था कि हम बिंदलपुर जंगल के आसपास हैं और ती चार गंटे में घर पहुंच जाएगे लेकर अभी तक नहीं पहुंचा सर बिंदलपुर जंगल हमारा फार्म हाउस तो वहां से कुछी दुरी पर है सर इतनी सारे लोग इस अलाके से गायब हो गया सर ये कोई इत्तफाक नहीं हो सकता आप और भी इत्तफाक तो नहीं हो सकता रड़ी मुबाइल कंपनी में फोन करके पता करो के राहुल ने आखरी बार जब अपने पिता जी से बात की थी तो वह कहां पे था और आप हमें राहुल और नेहा की फोटोस दीचे और साथ ही साथ उस कार का नंबर सर जब आप लोग आए थे तो आपने किसी आदमी को यहां देखा था नहीं सर यहां सिर्फ गाड़ी खड़िये थी आदमी तो कोई भी ने था सर नंबर तो होई है यह राहुल की गाड़ी है और यह अजीब बात है इतने सुंसान इलाके में गाड़ी को ऐसे बीच सड़क में खड़ी करके वह बाहर निकल के गए कहा हूँ तर हो सकता है उनकी गाड़ी खराब हो गई हो और और अलो गाड़ी से बाहर कीसी से लिफ्ट मांगने के लिए उतरे हो हूँ हो सकता है अगज देखो गाड़ी में क्या प्रब्लम पूर्वी नमास पास चानमीन करो सर नहीं गाड़ी का दरवादा तो खुला हो आए और ये चाबी भी लगी हुई है ट्राय करो काड़ी तो चल रही है से इसका मतलब वो किसी और वज़े से गाड़ी से बाहर निकले था आखरी कॉल पीम बचकर बाइस मिनट पर सौ नमबर पर किया गया था इसका मतलब ये लोग बहुत मुसीबत में थे और हिने मदब की सख्त जरूरत थी लेकिन क्यूंकि ये सेरिया में नेटवर्क नहीं है ये कॉल लगा ही नहीं है सर ये देखिए खूल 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 सर वो देखिए सर जरूर राहूल और नहा में से किसी एक को चोट लगी हूँ और और वो लोग किसी विज़े से जंगल की और चले गए उन्हें मदद चाहिए जल्दी से डूंडते हैं उन्हें चलो राहूल नहा नहा राहूल नहा नहा सर यह तो खूल का ट्रेल भी खुतम हो जाता है अब इस जंगल में राहूल और नहा को ढूंडने के कहां किसी भी तरह उन्हें ढूंदना तो हो गाए और से देखो कोई न कोई सुराग जरूर मिलेगा राहूल नहा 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 ते आंजसरो किसी की आवासारी सजयतो किसी की कराने की आवासारी वस तरफसे पुमा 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 यह दो है राहुल किस्ते के होगी है से हलतिसके है ऐसा लगता है किसमें नोचा है किसी जानवर ने काटा है राहूल जाहुल थे किस्ते क्या यह सब रहुल तुम्हारी पत्नी नेहा कहा है भगजे आस-पास देखो अगर रहूल तो नेहा भी पास ही कही होगी. सार, इसकी तो हलत बहुत कराब है. इसका चैरा भी सफेद हो गया, देखी? इसे फॉरन अस्पताल पहुचाना होगा. नेहा! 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 रहना, सार! पूर्वी, संभालो इससे. सार. हाँ, पंकच. नेहा नी मिली, यह लाश मिली है. इस लाश पर भी बिल्कुल वैसे ही निशान है. जैसे कि राहुल की शरीड पर है. हो सकता है इसको भी जनली जान्मन ने काटा हो? पंकच. इस लाश को फोरेंसिक लैब बिजवाने का इंसाम करो. लेकिन उससे पहले राहुल को हॉस्पिटल पहुंचाना होगा. पूलगे? तुमने भीरो में फोन करके इंफॉर्म कर दिया? जी सार. सार. मैंसे समझ में निया रभ? रहुल और निया को हुआ क्या है? पहले रहुल को बचाना होगा, पर निया को ढूणना होगा. तब ही पता चलेगा कि इस सब के बीछे क्या है, और इन्हे हुआ क्या है? सार! तरप ठीके हैं? मैं ठीको. अगणा से सर बाग गया सर एक बात समझ में नहीं आई उसने मुझे काटने की कोशिश क्यों की बहुती अजीब बात है अचानक राउन ने रज़त पे वार कर दिया सर इतना ही नहीं उसका चैरा भी फीका पड़ गया थ फीका जग कर रहे अरे बाप रे सर मतलब राहूल एक जॉम्बी एक जिंदा लाश बन गया है प्रेडी ये जॉम्बी बगएर से फिल्मों में होता है समझे पुर्वी उस लाश की पहचान हुई जो जंगल से मेरी थी हाँ सर उसका नाम मजे था और वो जंगल के पास वाले फामाउस में रहता था अब जीत आड़ोट सर यार इस केस ने दिमाग खराब कर दिया बास कुछ समझ भी नहीं आ रहा क्यो? क्या हुआ? अरे वो लाश उस लाश पर जो काटे हुए के निशान है वो किसी जानवर के नहीं है किसी इनसान के क्या? इनसान के? हाँ और उस लाश के मुँ में मुझे खोन भी मिला है इनसान का? खोन ही नहीं उस लाश के मूँ में मुझे इंसान की मास का टुकड़ा भी मिला है मतलब किसी ने अजे को काटा और अजे ने भी किसी को काट लिया हाँ बिलकुल तेकर उसकी मौत कैसे हुई से उसकी ब्लड जिपोर्ड से पता चला है कि उसके शरीर में एक किस्म का वाइरस था वाइरस? कौन सा वाइरस? ये तो मेरे भी समझ में यार मैंने इस किस्म का वाइरस कभी देखा सुनाए ने इंटेक्ट उसकी मौत भी इस वाइरस की वज़े से हुई पर और सा वी जल्दी से वाइरस के बारे में पता लगाई है मामला बहुत गंबेर है हाँ मैं कोशिश कर रहा हूँ अब जिट इंटेक्ट मैंने एक वाइरोलोजी और जेनेटिक एक्सपर्ट को भी बला है दिपते हैं वो कुछ मदद कर सकता है क्या में चीक है तब तक हम लोग यह पता लगाते हैं कि वाइरस अजे के शरीर में आया कहां से यहां के एक चीज को ध्यान से चेक करो यह पता लगाना बहुत ज़रूरी है कि अजे और वाखी के लोगों को इंफेक्शन कैसे हो प्रोपर्टी और मेटिकल के पेपर्स सच्छिन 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 तुम ट्रीक हो समझ में ने रहा है इनकी हालत हैसे कैसे होगी इससे पेले के ऊषुष में आजा है इससे फरन से क्लाप लिजाना होगा पंकर्श सर अफर में सब्सक्राइब हिखम सब्सक्राइब होगे सबाके आझ सबाके रड़े है अधिक्वेते अधिक्वेते अधिर्णा भॉख एफिर्सुद करें दूख पार के अधिक्वेते अधिए जब में गार्वेते हैं जबेंख शपर बाहली वोल कोपे और में लेकरा थी वाइल जाने दो फॉर जाले दो चुर चुर अजिए! चुर अजिए! चुर अजिए! पुर निगलास! अजिए! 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 ये डॉक्टर विशाल है! ये वाइरालोजी और जेनेटिक साइंस के एक्सपर्ट है! हाँ! तो.. क्या पता चला आपको डॉक्टर विशाल? ये जो मैं देख रहा हूँ उस पर मुझे यकिन नहीं हो रहा है! ये नाममकिन है! नाममकिन है? क्या? जैसे कि इन मेरिज्जों को बहुत ज्यादा भूक लगना, गुसा आना, सोचने के शमता खत्म हो जाना, शरीर का फिक्या पढ़ना, और, वालेंट बिहेवियर, ये सर्व ऐसे वाइरस के लक्षण है, जब नहीं पाये जाते, एक्स्टिंट है, पर ये कौन सा वाइरस है? बहुत ही खतरनाक, कई सालों से देखे नहींगे, करीब 200 साल पहले, एक छोटे से गाउं में, एपिडेमिक फैला था, वो बिमारी कुछ हैसी ही थी, और मरीजों के लक्षन भी, उस वक्त ये वाइरस आया कहां से होगा? कहा जाता है कि ये वाइरस, इसे खुंखार जानवर में था, और उसने एक गाउंवाले को काट लिया, उसके बाद, बहुत तेजी से इंसान में फैलने लगा. इस साल पहले विलुपत हो चुका वाइरस, ये अजानक वापस कहां से आ गया है? इसका कुछ इलाज है डॉक्सर? नहीं अभी जी, अभी तक तो इसका कोई इलाज नहीं, लेकिन हमें रिसर्च करके कोई न कोई एंटीडोड ढूनना पड़े, इस वाइरस का कोई न कोई इलाज निकालना पड़ेगा, जिससे इन लोगों को बचाय जा सके, जिससे इस वाइरस का असर खतम हो सके, और तब तक उन लोगों को, जिनको इस वाइरस लग चुकाए, किसी ऐसे सुरक्षत इस्तार पर लखना पड़ेगा, जिससे वो लोग बाकी लोगों में इस वाइरस न फैला सके, वैसे शरीर में जाने के बाद, इस वाइरस का सर कितनी देर में शुरू होता है? इंफेक्शन होने के बाद, इंसान सिर्फ और तालिस घंटे तक जिन्दा रह सकता है, और इस वाइरस के लक्षन करीब चार घंटे में दिखाई देने लगते हैं, इसके बाद वो इंसान हुनखार हो जाता है और आपे से बाहर हो जाता है. सर, इस वाइरस वाली बाद کا मेडिया को पता चल गया है, और आम लोगों पता चल गई तो दह्शत फैल जाएगी से. माई कॉण! सचिन ये मीडिया वालों और पत्रकारों को समझाना पड़ेगा ये ख़बर सम्हाल के पबलिक के बीच में लाएं अब वाएं फैल गई तो अप्रा तफरी मत जाएगी पुर्वी प्रेस कॉन्फरेंस बलाओ मैं C.P. साथ को फोन करता हूँ साथ हमारे शेहर में एक ऐसा वाइरस फैला है जिससे शेहर के लोगों को जिन्दा लाशे बनाया जा रहा है जिन्दा लाशे हम C.I.D. वाले पूरी तरह से चौकनने और इस वाइरस को फैलने से रोकने के लिए पूरी कोशिश कर रहे हैं सुनाई कि ये इन्फेक्शन काफी तेजी से फैल रहा है आप इसे रोकेंगे कैसे? उल्टा मैं आप लोगों से अनुरूद करूँगा बिंती करूँगा कि आप लोग हमारी मदद करें लोगों को हिम्मत देने में चान्ती बनाये रखने में और अफवाएं ना पैलने में लेकिन ये सब हुआ कैसे? असली वज़े सामने आई नहीं है अब तक लेकिन हमारी इन्वेस्टिटिशन जा रिये तो जन्ता को अपनी सुरक्षा के लिए क्या करना चाहिए? दिखिए अपने घर के दर्वादे खिर्किया बंद रखें हो सके तो घर से बाहर ना जाएं और हाँ किसी भी अंजान आदमी को अपने घर के अंदर आने ना दे थेंक्यू वेरी मच्च सर्थ सर्थ आजय के घर से ये कागशात हुआ चाह सर्थ आजय को ये वाक्सीन दो दिन पहले दिया गया था दो दिन पहले? और दो दिन पहले? मतलब अरतान इस घंटे पहले तो आजय की मौत हो गई तो कहीं ये वाइरस इस वाइन फ्लू के जरिया आजय की शरीर में गया तो नहीं है और सर आसपा उसके फार्माउज में रहने वाले सबी लोगों को ये वाक्सीन दो दिन पहले ही दिया गया था माई गौड मगर सर ये वाक्सीन तो बीमारी दूर करने के लिए दिया जाता है बीमारी फैलाने के लिए तो नहीं? वही तो ऐसा और क्या था उस स्वाइन फ्लू वाले वाक्सीन में? जिसकी वज़े से लोग बचने के बजाए मरने लगे? क्या था उस वाक्सीन में? पता लगाना पड़ेगा किस कंपनी ने बनाया ये वाक्सीन? हमें उन सभी इंफेक्टेड लोगों को एक जगह एक अठा करना बहुत ज़रूरी है ताकि इंफेक्शन किसी और में ना फैले पर उन सब को एक जगह एक अठा कैसे करेंगे? इस जंगल में तो वो लोग कहीं भी भी हो सकते हैं वो इस समय इंसान के मास और खून के लिए कड़प रहे वो लोग है और उनके सुंगने की शक्ती बहुत तेज है वो किसने कसी इंसान पर हमला ज़रूर करेंगे सर यह तो बहुत अच्छा है कि इस जंगल में बहुत कम लोग रहते हैं अगर यह हाथसा शहर में होता तो हम इस वारिस को कंट्रोल ही नहीं कर पाते इस जंगल में इंसान कम है इसलिए उनकी भूख और बढ़ चुकी है यह खून यह खून देख रहे हैं आप इसकी सुगंध उन्हें यहां तक खीश के जरूर लाएगी प्रचिन बात क्या तुम्हारी सांस है तने फुल क्यु रही है तुम ठीक तो ना हाँ सर मैं यह जरा बिल्कु ठीक हो सर ज़रवात दिखाना कुछ निए थीक हुम है कुछ नहीं आए तो दिखा क्यों ने रहा है चुपा क्यों रहा है ओमाइ गॉड़ अजय के कॉटेज में उन लोग ने तुम्हें काटा था तुमने अमें बताया क्यों ने सचिन सर जब इत्मी लोगों की जान खातरे में हो तुम्हें अपनी जान की फिक्र कैसे कर सकता हूं सर उनकी जान पचान ही होगी जहें मुझे कुछ भी हो जाए कैसी बाते कर रहे हो सचिन तुम समझने रहे हो उन लोगों ने तुबे काटा है इसका मतलब है तुम भी उन लोगों की तरह बंज हो गए सर लेकिन इंफेक्शन का आफर चार घंटे के बाद ही होता है और इन चार घंटों में मैं अपनी जुटी करते रहना चाहता हूं, सर और चार घंटों के बाद क्या? कुछ नहीं होगा, सर चार घंटे के बाद सर आप आप मुझे एक वादा करो, सर जैसा वादा? सर मैं नहीं चाहता कि मैं किसी की मौत का कारण बनो और इससे पहले कि ये लाक्षन मुझ में आजाए आप वादा किजी कि आप मुझे कोली मार देंगे कोली मार दो? में सेजिन, कुछ नहीं होगा तुम्हें तब तक डॉक्टर सालूं के कोईना कोई इलाज ढून लेंगे तुम्हें कुछ नहीं होगा, तुम्हें कोला होगा एक मियाट कुछ आवाजें आरें इधर से आओ मेरे साथ अब आज ये तेज हो रही है लगता है इस खोन के सुगंद उनलों तर पहुँच चुकी है अब हम क्या करें? इस खोन के सुगंद से वो लोग लोग हमारा पीछा करते करते उस पास वाले फामहोस दगा जाएंगे और हम लोग और हम लोग उसी फामहोस उन्हे कैद कर देंगे जड़ी चलो अब लोग खुट अब लोग अब लोग अब अब हुआ पंकच, पूपर जाओ, सारे खीड की दर्वाजी अंदर से बन कर दो, सामनी के दर्वाज़ खुला रखना ताकि बोलो, अंदर आ सके, जल्दी! सब बंद हो गया, चलाओ! चलाओ, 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 अधी, एक मिनिट, एक मिनिट, एक मिनिट, एक मिनिट, एक खिड के तो खुली रह गई, हाँ? मैं बंद करके आता हूँ! वाइरस? क्या कह रहे हैं आप? मैं ऐसे किसी वाइरस के बारे में नहीं जानता? मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है, आप क्या कह रहे हैं? जूट! आपके कंपणी के बनाए स्वाइन फ्लू वैक्सिन में से ही ये वाइरस पहला है, समझे? नहीं सर्, पिछले हफते ही उस वैक्सिन का एक बहुत बड़ा बैच हमारे गोदोन से चुराया गया था यह लो, कहानिया बनाना शुरू? नहीं सर्, यह यह दखिए मैंने तो पुलिस कंप्लेंट भी की थी सर्, वैक्सिन चुराने वाले नहीं उस पर वाइरस मिलाया होगा यह वाइरस कितना खतर ना के पता है तुमें? पता है सर्, दरहसल उस वैक्सिन तो खोज नहीं हमारे कंपणी का सिक्रेट मिशन था और तीन साल पहले हमने उसकी खोज की थी कहां से की थी खोज? मुंबई से 500 किल्योमेटर दूर एक छोटा सा गाओं है जा 200 साल पहले लोग रहा करते थे एक एक करके उस वाइरस की वज़े से लग मर गया तो फिर तुम्हारे इस प्लान में काम या भी क्यों नहीं मिली? दरसल रिसेज करते समय यह ऐसास हो आमें कि यह वाइरस किता खतरनाक है और इसे कंट्रोल नहीं किया जा सकता कितने लोग जानते थे इस वाइरस के बारे में? पांच लोगों को इस वाइरस के बारे में पता था और सबसे यादा डॉक्टर सुरेश हमारे कंपणी के साइंटिस्ट को डॉक्टर सुरेश? कहा है इस अब डॉक्टर सुरेश? बहुत बदबु आ रही है फ्रेडी, देखो जरा देखो कहां से बदबु आ रही है ये सर सर हाँ, सर कौन हाई कौन उतार उट से सुरेश है सुरेश ही हो गाई है गुली मारी है किसे नहीं से सीले में बौडी सर्ने लगी है काफी वक्त हो चुका है मरके मगर सर, एक सैनेटिस का कोई खोन क्यों करेगा? फ्रिदी फ्रिदी कोई तो है जो जान गया था कि सुरेश के पास उस वाइरस का फॉर्मिला है और उस वाइरस का फॉर्मिला पाने के लिए सुरेश को बली चड़ा दिया गया कमरे के अच्छी तरह से तलाच चिल, अच्छी तरह से देखो कोई न कोई सुराथ तो ज़रूर मिलेगा यह क्या है सर, यह फाइल मिली है मैंने कहा था ना कोई न कोई सुराथ जरूर मिलेगा यह देखो, मुझे माइक्रोचिप मिल गई है अच्छा क्या है इस फाइल में? सर, इस फाइल में कुछ डिजाइन जैसा डिजाइन? लगता है कोई ऐसा मेकैनिजम, कोई ऐसा यंत्र जो किसी भी दरव पदार्थ को लिक्विड को गैस में बदल दे यह देखो, गैस वायू में बदल दे मगर इस से होगा क्या? अगर यह विशारी वायू यह पॉइजनेस गैस इस शेर के हवा में फैल जाए तो शेर के लाकों लोग चलती फिरती लाशे बनेगी चलती फिरती लाशे अगर यह तो बड़ा ही खतरना मेकनीजम है सर भी बस इस सारी मेकनीजम के ब्योरा इस माइक्रोचिप में सर प्लीज सर मुझे कुछ नहीं होगा आपलोग मेरी जंता मत कीजे सचीन उन लोगों ने तुमें ताटा है और काटने की वज़े से वाइरस तुमारे शेरन में फैल रहा है बस थोड़ी देर में तुम उन लोगों की जैसे करने लगोगे अब जित जल्दी से जल्दी से हॉस्पन ली जाना पड़िगा अगर सालूंके साब कह रहे थे कि इस बिमारी का कोई इलाजी नहीं है यार सालूंके इस वाइरस का अंटिडोट कब तेरा बनेगा बस बस दो तीन टैस्ट और करने फिर बन जाएगा ने सालूंके हमारे पास वक्त बहुत कम है इससे पहले कि इस शेहर में तबाही मच जाए तुम्हें एंटिडोट ढूमना ही पड़े गाया मैं बनाता हूं बहुत ऐसा कुछ नहीं होगा मैं बनाता हूं जल दिया सर हाँ सर इस इस माइक्रोचिप में मुझे एक बिल्डिंग का ब्लूप्रिंट बिला है और सर मुने डीटेल्स निकाले तो पता चला ये बिल्डिंग जे बी नैच्रल गैस प्लांट है क्या मकर सर इस बिल्डिंग से उन लोगा क्या लेने देना हो सकता है एक बिल्ड अभिजीत वो साइंटिस्ट सुरेश उसने कैसा मेकानिजम बनाया जिससे उस वाइरस को वो गैस के रूप में बदल सकता है और फिर वो हवा में फैला भी सकता है सर अगर ऐसा हो गया तिम फिक्शन कंट्रोल करना मुश्किल हो जाएगा सारा शहर कात्रे में पड़ जाएगा सर नहीं अभिजीत हम इसा नहीं होने देंगे नहीं होने देंगे हम इसा हमारे शहर को बचाएंगे हम अपनी जान की बादी लगाएंगे लेकिन बचाएंगे शहर को J.B. Natural Gas Plant मास्क और ग्लोट्स बेंडू सरिय तुम मर चुका इसकी गर्दन तोड़के इस मारा गया विजद लगता है खुनी हमसे पहले ही यह पहुच गया सर इंफेक्टिड लोग इंफेक्टिड लोग इंफेक्टिड बंद करके रखाता है पर इंफेक्टिड लोग बाग कैसे आदें किसी तरह भाग निकले होंगे सर्वाँस चलो पंकज सारुंखे को फोन करके देखो उससे पूछो एंटिडोट लेगर कहा तक पहुचा है वो जल्दी प्रणी पुर्भी उन पर भी नदर रखो किसष्चा बुर्चा बढ बाग में भाग में रखो जो टाको नो जो एफ पर श्वल्चा गयाँ हो प्रणी की सरव गयाँ हो वह उसने घैस दोला है वह कॉन था वो जल्दी जगे दिखो तो जल्दी जखें दिखो वो इन लोगों के सारी में इंजेक्ट करेंगे यह ठीक हो जाएंगे लेकिन सालू के साथ यह एंटिटॉट हम इतने सारे इंफेक्टेड लोगों को लगाएंगे किसे यह सारे के सारे तो हिंसक बन गए है उसकी चिंता मत को रूफ्रेडी उसका अलाज है मेरे पास देखो य पहले इन लोगों पर हम ये गैस स्प्रे करेंगे, इस गैस की वज़े से बेऊश हो जाएंगे, उसके बाद हम वो इंजेक्शन इन पर इंजेक्ट करेंगे. zne ईकशन अब के स्प्रोग है क्या हम ये वे फ्लाइट् बंद कर सकते हैं? या सप्ले बंद कर सकते हैं? पास मिच में एक कमान देना होगा पर लाना कमान है आजएग़ चैंसर दाहएगा हाँ बताओ आह ओस और हाइट लड़ पर क्लिक कीजे तुम मुझे बता देजा, मैं करता. बता, क्या कमांड है? One. One. आगे? Zero. Zero. आगे बता, जल्दी. दुबारा zero. दुबारा zero? Zero. Four. आगे? One. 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 Nine. Nine. One. One. My God. कई पासवर्ड इसके जनमतारिक तो नहीं? 10th April 1969. 1004-1969. Six. Nine. आउट. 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 एकलबते बेटे का रास्ते पर एकसिडेंट हो गया वो बिचेरा खुम में लट पर तडबता रहा घंटों तक उदर्द से कराता रहा लेकिन उसकी किसी ने मदद नहीं की मेरा बेटे मर गया तब सिम्मन यह फैसला कर लिया कि मैं इस शहर के लोगों को बर्बाद कर रहा हूं का हूं इस शहर के लोग निर्थी और स्वार्थी हो गया ऐसा ऐसे लूम को तो मार देना ही अच्छा है तुमारे बेटे की मौत का अफसोस हमें भी है लेकिन यह कहा कि इंसानिया था कि बदले के लिए तुम मासुम लोगों की जान लेना शुरू कर दो यह वाइरस तुम्हें मिला कहा से सुरेश के लेबरेटरी से जब हमें पता चला कि इस प्रजेक्ट पर काम बंद हो गया है तो सुरेश ने काफी मात्रा में वो वाइरस असर लेबरेटरी से चुरा लिया फिर हमने उस वाइरस को स्वाइन फिलू के वैक्सीन मिला कर कुछ लोगों पर टेस्ट किया था कि हमें यह यकीन हो जा कि यह वाइरस उसी तरह काम करता या नहीं मगर तुम खुद उस वाइरस से कैसे बचे तुम्हे तो उन लोगों ने घेर लिया था उस वाइरस का अंटीडोट मैंने पहले से ले रखा था इस लेवे लोगों का काटने का भी असर मच पर नहीं हुआ और सुरेश उसका खून क्यों किया सुरेश डर गया था तुमने वैशीपन की सारी हदे पार कर दी लाखो लोगों को जिन्दा लाशे बनाकर इस शेर को तबाह करना चाहा तुम्हें तो फासी ही होगी फासी